नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपको देखिए ये स्वेटर डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। ये मैंने दो कलर के ऊन में इसे बनाया है और आप अपने अनुसार से कलर सेलेक्ट कर लें। और ये मोती है, ये मार्केट में अवेलेबल है, जहाँ से आप सुई धागा खरीदती हैं वहाँ पे आपको ये मोती बहुत आसानी से मिल जाएंगे, तो आप इसे भी यूज कर सकती हैं। और पीछे भी देखिए यहाँ पे कोई उलझन नहीं है इसे डिज़ाइन को बनाने में, तो आप इसे अपने बच्चों के स्वेटर में ये आसानी से बना सकती हैं, या फिर गर्ल्स हो, बॉयज़ हो, या फिर बड़ी लड़कियों के किसी के भी स्वेटर में ये पैटर्न बहुत ही फिट आएगा। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें, ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकें। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने पाँच पाँच घर का गैपिंग लिया है, तो आप इसी के अकॉर्डिंग यहाँ आप उस डाल लें। पाँच घर के बाद पाँच घर के बाद में ये पैटर्न पड़ेगा, तो आप उसी के अकॉर्डिंग जो है अपना सिलाई में घर बना लें। फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को बनाने से पहले आपको जो है इस तरीके से जो मोती मार्केट में अवेलेबल है, आपको इसी तरीके के मोती को पहले से ही इन कर लेना है। जैसे कि आप ढेर सारे मोती यहाँ पे फिरो लें, जैसे कि मैंने यहाँ पे पच्चीस तीस मोती को फिरो लिया है सैंपल के लिए। आपको ज़्यादा फिरोना पड़ेगा अगर आप ज़्यादा बड़े बच्चों के लिए बना रही हैं, अदरवाइज़ बीच में अगर ख़त्म हो जाता है तो आपको वहाँ से धागे को कट करना पड़ेगा और उसके बाद फिर मोती को इन करके उसके बाद इस पैटर्न को बना सकती हैं। तो फिर चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कैसे इस डिज़ाइन को बनाते हैं। तो पहले आप पहले बॉर्डर बना लें, जैसा कि मैंने देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बॉर्डर बना करके दिखाया है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि सिंपल सा ही बॉर्डर हम कैसे बना सकते हैं आसानी से। देखिए यहाँ पे एक घर उल्टा एक घर सीधा मैंने लिया है, आपको नज़र आ रहे होंगे। तो बनाते कैसे हैं वो मैं बता देती हूँ। ये एक घर को हम पहले स्किप कर लेंगे और एक घर जो है यहाँ पे उल्टा बीन लेंगे। तो उसके लिए हमें धागे को अपनी ओर लाना पड़ेगा और एक घर यहाँ पे ऐसे उल्टा बीन लेना है। फिर धागा पीछे करेंगे और एक घर सीधा बीनेंगे, फिर धागा अपनी ओर करेंगे, फिर एक घर उल्टा बीनेंगे, फिर धागा पीछे, एक घर सीधा। बस इसी तरीके से आपको पूरी रो जो है ये कंप्लीट कर लेनी है। एक घर उल्टा और एक घर सीधा बीनते हुए आप बहुत ही प्यारा सा और आसानी से ये बॉर्डर बना सकती हैं, जो कि बहुत ही टाइट है और दिखने में भी खूबसूरत है, ये फैलेगा नहीं। तो इस तरीके के बॉर्डर जो है आप बना लें। फर्स्ट रो है, सेकंड रो में क्या करना है देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट में जो सीधी वाली लाइन है उसे हमें ध्यान में रखते हुए बीनेंगे और एक ये लास्ट में उल्टा है। तो ये फर्स्ट जो रो है उसमें आपको ऐसे बनाना है और सेकंड रो में जो हमारे पास ये सीधी वाली लाइन थी सामने में ये ये अब हमारे पास बैक साइड में देखिए ये उल्टा लाइन हो जा रहा है। तो हमें जो है यहाँ पे दो घर उल्टा बीन लेना पड़ेगा। तो पहले हम स्किप कर लेंगे और फर्स्ट धागे को ही हम जो है घर को उल्टा बीन लेंगे। फिर सेकंड में ये सीधा है और सामने से उल्टा है, तो आपको धागा पीछे करके इसे सीधा बीनना है। तो ये इस तरीके से अगर आप बीनती जाएंगी तो ये बॉर्डर बन करके तैयार हो जाएगा। सो फ्रेंड्स देखिए ये बॉर्डर इस तरीके से नज़र आएगा। जब आप ज़्यादा बनाएंगी तो बहुत ही प्यारा नज़र आएगा। तो चलिए अब हम आते हैं डिज़ाइन पे। डिज़ाइन के लिए हमें क्या है, अलग कलर के, जैसा कि मैंने बताया कि मोती आपको इन करना है। उसके बाद फिर हमें फर्स्ट जो है एक घर को सीधा बीन लेना है और साथ ही इस दूसरे वाले घर को भी हम सीधा बीन लेंगे और धागा अपनी ओर करेंगे। बहुत ही सिंपल सा डिजाइन है। और पांच घर जो है यहाँ पे हम घर को निकालेंगे, जैसे कि देखिए एक, दो, तीन, चार और देखिए पाँच। पांच घर सिलाई में निकाल लिए हमने, इसे हमने बीना नहीं है। एक मोती हम यहाँ पे ऐड करेंगे और सभी मोती को साइड करते हुए इसके साथ में लेके जाके बस यहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पांच घर जो है ये रेड कलर के ऊन से हम बीनेंगे, जैसे कि एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पांच घर देखिए हमने बीन लिया है। वापस से हम धागा को अपनी ओर लाएंगे और ये एक मोती यहाँ पे रखेंगे और पांच घर को ऐसे उतार लेंगे। एक, दो, तीन, चार और देखिए पाँच। पांच घर उतार लिए। फिर हम धागा पीछे कर लेंगे और पांच घर यहाँ पे हम सीधा उन लाल रंग के ऊन से ही बीन लेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पांच घर हो गए। अब ये दो घर जो है इसको हम ये एक्स्ट्रा है ध्यान में रखें और इसे भी हम ऐसे बीन लेंगे। ये लास्ट के हैं तो इसे भी हम बीन लेंगे। अब हम बैक साइड से जो ये धागे यहाँ पे हमने इन किए हैं, अब उस बैक साइड से हम इधर से यहाँ से करेंगे। जैसे कि देखिए एक घर को हम ऐसे बीन लेंगे। ये दो घर एक्स्ट्रा था, बाकी के हम यहाँ पे चार घर बीनेंगे। यहाँ पे पांच घर हमने रखा था ना रेड कलर को, उसको हम यहाँ पे पांच घर बीनेंगे, सॉरी चार घर बीनेंगे। एक, दो, तीन और एक ये चार। देखिए अलग कलर के ऊन है तो आपको मालूम पड़ रहा है कि एक धागा हमने यहाँ पे इस तरफ से पीछे किया था। अब हम एक घर पहले ही फिर से हम इस धागे को यहाँ पे छोड़ेंगे और एक मोती को यहाँ पे इसके पास में रखेंगे। उसके बाद इसको लेके हम पांच घर उतारेंगे सिलाई में। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पांच घर हमने उतार लिया है। एक घर ये जो ऊन है क्रीम कलर के उसको हमको बीनेंगे, धागा अपनी ओर लाएंगे ऐसे उसके बाद यहाँ पे इस वाले घर को जो है बीन लेंगे, पांच घर, एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे पांच घर हमने बीन लिया है। फिर से धागा को हम पीछे करेंगे और एक मोती को यहाँ पे छोड़ेंगे और इसको पांच घर को स्किप करेंगे, दूसरे सिलाई में उतार लेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच हो गया। फिर धागा अपनी ओर लाएंगे ऐसे और दो घर यहाँ पे बीन लेंगे, एक, दो और एक ये लास्ट वाला है, इसको भी हम दो घर हमने एक्स्ट्रा उतारा था तो यहाँ पे भी तीन घर हो जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से ये बन रहा है डिजाइन, कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है। अब हम ये थर्ड रो लेके जा रहे हैं, सेकंड रो हमने कंप्लीट कर लिया है, ये फोर्थ रो का डिजाइन है। तो थर्ड रो में हमें क्या करना है, इसको बस वापस से ऐसे ही अप्लाई करना है, जैसा कि अब हमने दो घर पहले हमने बीना था, तो अब हमें जो है यहाँ पे देखिए तीन घर बीन लिए। ये धागा मालूम पड़ने लगेगा, ये धागा जैसे दिखेगा उसके एक घर बाद तक हमें ऐसे बीन लेना है। चार घर है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक दो धागे नज़र आ रहे हैं, तो ये चौथे वाले धागे में हमें घर में ऐसे मोती को रखना है और स्किप कर लेना है, उतार लेना है। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, पाँच घर उतार लिए हमने। तो आपको देखिए नज़र आ रहे हैं कि एक घर हमने यहाँ बीना है, एक घर यहाँ हमने बीना है, तो ये हो गया ऐसे ऐसे हम लेके जाएंगे और इस वाले घर को सीधा बीन लेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, पांच घर हमने बीन लिया। पांच घर बीनने के बाद धागा फिर से हम अपने पास लाएंगे आगे और स्किप करेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, पांच घर स्किप किए, उतार लिए। उसके बाद फिर धागा हम पीछे लेके जाएंगे इस तरीके से और बीनेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, पांच घर हो गया। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको बीनना है। अब हम फिर से फोर्थ रो कंप्लीट करने जा रहे हैं इस पैटर्न का डिजाइन। तो देखिए यहाँ पे हमें चार घर ही बीनने हैं, ये धागे हैं यहाँ पे पांचवें घर में, तो चार घर ही हमें यहाँ पे बीन लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से सीधा ही सीधा ही बीनेंगे। दो, तीन और एक ये चार, चार घर हमने बीन लिया। धागा पीछे करेंगे, एक मोती यहाँ पे ऐड करेंगे और उतारेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, उतार लिए। फिर धागा को अपनी ओर लाएंगे ऐसे और यहाँ पे पांच घर बीनेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पांच घर हमने बीन लिया। वापस से हमें धागा पीछे करना है और पांच घर उतारना है। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पांच घर उतार लिए, फिर धागा अपनी ओर लाएंगे, फिर यहाँ पे पांच घर बीन लेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पांच घर हमने बीन लिया। देखिए कुछ इस तरीके से बैक साइड से नज़र आ रहा है और फ्रंट साइड से ऐसे नज़र आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ऐसे नज़र आ रहे हैं। अब हमें क्या करना है, चार मोती हो चुके हैं। आप चाहें तो इसे और बड़ा कर सकती हैं, पांच ले सकती हैं, छः ले सकती हैं। क्योंकि हमने यहाँ पे पांच घर का गैपिंग रखा है तो आप पांच घर मोती इसमें इन कर सकती हैं। आप छः घर का गैपिंग रखेंगी तो छः मोती को इन कर सकेंगी, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब इस डिज़ाइन को हम यहाँ पे बंद कर देंगे। तो उसके लिए हमें इस जो उसका बेस हमने बनाया है उस कलर के ऊन को हम यहाँ पे इस्तेमाल करके पूरे सिलाई जो है सीधी हम बीन लेंगे। देखिए इस तरीके से ये दो घर जो हैं क्रीम कलर के उसे भी हम ऐसे बीन लेंगे, सीधा सीधा ही हम बीन रहे हैं। तो इस तरीके से जो है हम पहले बीन लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये चार सिलाई हमने एक्स्ट्रा प्लेन ही बीन लिया है। आप कैसे जान पाएंगी, तो पीछे से देखिए आप इसे गिन सकती हैं। ये वाले छोड़ के अगर आप गिनेंगी तो ये तीन लाइन हो जाएगा, इसको लेके गिनेंगी तो चार लाइन हो जाएगा। तो ये देखिए अब नेक्स्ट जो है हमारा डिज़ाइन बनने को तैयार है। तो आपको फिर से उसी प्रोसेस का इस्तेमाल करते हुए बनाना है। तो देखिए दो घर तो हमने पहले सिंपल ही निकाले हैं ऐसे, उसके बाद फिर धागा अपनी ओर करेंगे और पांच घर स्किप करेंगे। एक, दो, तीन, चार, एक एक पाँच। पांच घर स्किप करने के बाद धागा को पीछे ले जाएंगे। उसके बाद फिर पांच घर हम बीनेंगे। तो एक, दो, तीन, चार और एक एक पाँच। पांच घर हमने बीना। फिर वापस से धागा अपनी ओर लाएंगे, मोती रखेंगे और फिर उतारेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक एक पाँच। फिर धागा पीछे, फिर पांच घर बीनेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक एक पाँच। और ये दो घर एक्स्ट्रा है, इसे भी बीन लेंगे। बस फ्रेंड्स इसी तरीके से आपको ये डिज़ाइन बनाते जाना है और बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन आप सभी के सामने है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। सो यहाँ तक मेरे साथ आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।